हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे sune vs DSG यानी कि SUNE vs DSG की टीम के बीच में जो आपको साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का मैच नंबर पाँच खेला जाता हुआ दिखेगा, इसको कवर करने वाले दोस्तों तो वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। सबसे पहले एक बार देखो दोनों टीम से अगर इस सीजन के परफॉर्मेंस की बात करें तो जो sune की टीम है ना वो अपना पहला मैच खेलती, लेकिन भाई देखो उनका जो पहला मैच था वो बारिश की वजह से कैंसिल हो गया था। तो sune की टीम यहाँ पे अपना सेकंड मैच खेलेगी क्योंकि पहला मैच इनका बारिश की वजह से ऑलरेडी कैंसिल हो चुका है। जबकि अगर मैं बात करूँ DSG की टीम की तो ये टीम अपना एक मैच खेल चुकी है और अपना पहला मैच ये टीम विन कर चुकी है। तो दोनों टीम्स का किस प्रकार का आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिल जाएगा, कौन से प्लेयर इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, ग्यारह प्लेयर कौन से होंगे जिनके साथ में आप लोग अपनी टीम में जा सकते हो, कैप्टनसी आपको किसको करनी है, वाइस कैप्टनसी किसको करनी है, as a trump card player अपनी टीम में आप लोग कौन से प्लेयर्स को यूज करके चल सकते हो, तो सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, कोई भी इन्फॉर्मेशन या फिर कोई भी स्टैट्स आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करने। सबसे पहले चैनल पर नहीं होती और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में चाहिए, सबसे ऊपर टॉप में पिन कमेंट है वहां पे मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में कोई चेंजेस वगैरह होंगे या फिर आफ्टर टॉस जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी वो आपको Telegram Channel पर जरूर अपडेट की जाएगी। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना दोस्तों, लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे मिलेगा, क्लिक करिए और सबसे पहले आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में, तो सबसे पहले वेन्यू की बात करें, सेंट जॉर्ज पार्क गकेबरा के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का पहला मैच था ना वो भी इसी वेन्यू पे खेला जाने वाला था, लेकिन वो मैच बारिश की वजह से कैंसिल हो गया था। लेकिन इस मैच में अगर आप लोग देखोगे तो जो वेदर रहेगा वो बिल्कुल आपको क्लीन देखने को मिलेगा, मतलब अच्छी खासी आपको धूप यहाँ पे खिली हुई दिखेगी। तो ये मैच कंप्लीट यहाँ पे होने के पूरे पूरे चांसेस बनेंगे, ठीक है। एक बैलेंस विकेट रहेगा जहां पे बल्लेबाजों को भी सेम सपोर्ट दिखेगा और गेंदबाजों के फेवर में भी सेम आपको चीजें देखने को मिल जाएगी। बल्लेबाजी बढ़िया होगी, रन मारे जाएंगे, गेंदबाजी बढ़िया होगी, यहाँ पे विकेट्स निकाले जा सकते हैं, ठीक है। अगर इस विकेट पे एक सौ पचास एक सौ साठ का स्कोर बनेगा तो डेफिनेटली इतना स्कोर आप लोग यहाँ पे बढ़िया मान के चल सकते हो, ठीक है। अच्छा विकेट रहेगा तेज गेंदबाजों के लिए, लेकिन स्पिन को भी आप लोग बिल्कुल अवॉइड नहीं कर सकते भाई साहब, ये ध्यान में रखना, क्योंकि इस वेन्यू पे स्पिन आपके लिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके जरूर जा सकते हैं। तो टोटली आप लोग फास्ट बॉलिंग के फेवर में ना जाके स्पिन भी अपनी टीम में बैक कर सकते हो। एवरेज जो स्कोर है यहाँ का वो लगभग एक सौ सैंतालीस के आसपास है पिछले पांच टी ट्वेंटी का, तो ये ध्यान में रखना। अगर एक सौ पचास, देखो एक सौ पचास तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि एक सौ पचास तो चेंज हो सकता है, लेकिन अगर एक सौ साठ एक सौ पैंसठ का स्कोर बन गया ना पहले बल्लेबाजी में, तो एक चीज मान के चलना कि सेकंड बल्लेबाजी के लिए चीजें उतनी ज्यादा ईजी नहीं बनेगी, काफी मशक्कत करनी पड़ेगी फिर टारगेट को चेज करने में, क्योंकि एक सौ साठ से एक सौ पैंसठ का जो स्कोर रहेगा ना इस विकेट पे काफी बढ़िया हो सकता है। पिछले पांच टी ट्वेंटी में यहाँ पे टोटल इकसठ विकेट गिरे, जहाँ पे तेज गेंदबाजों ने चौंतीस तो स्पिन ने यहाँ पे सत्ताईस विकेट निकाले। देखो विकेट तेज गेंदबाजों को फेवर करेगा नो डाउट, लेकिन इस वेन्यू पे आप लोग स्पिन को अवॉइड नहीं कर सकते, ये चीज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। क्योंकि पेस के मुकाबले स्पिन ने भी अच्छे खासा विकेट निकाले, because यहाँ पे केवल सात ही विकेट का डिफरेंस है, जो कि कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। मतलब स्पिन भी इस विकेट पे कहीं ना कहीं एक अच्छा काम करके जरूर जा सकती है। यहाँ से बात करें हेड टू हेड की, तो दो मुकाबले हुए दोनों टीम्स के बीच, जहाँ पे sune ने एक विन किया तो DSG यहाँ पे कोई भी मुकाबला विन नहीं कर पाई।
एक मैच दोनों टीम्स के बीच में ऑलरेडी नो रिजल्ट खेला जा चुका है। हालांकि यहाँ पे देखा जाएगा तो DSG की टीम की बात हो या फिर भाई SUNE की टीम की बात हो, दोनों टीम आपको काफी स्ट्रॉन्ग टीम्स दिखेंगी। पिछले पांच मैचेस की बात करें तो SUNE की टीम देखोगे अपने दो मुकाबले विन कर पाई है, जबकि DSG अपने यहाँ पे तीन मुकाबले विन कर पाई है। ऑलमोस्ट आपको इक्वल टीम्स दिखेगी, फिफ्टी फिफ्टी आप लोग इस मैच को मान के चल सकते हो, ठीक है। तो अच्छा विकेट रहेगा, एक सौ साठ से एक सौ पैंसठ का एवरेज स्कोर यहाँ पे हो सकता है। इतना स्कोर बहुत बढ़िया रहेगा क्योंकि सेकंड बैटिंग के लिए चीज़ें थोड़ा डिफिकल्ट बन जाएंगी। बढ़िया वेदर रहेगा, अच्छी खासी आपको धूप यहाँ पे खिली हुई दिख सकती है, तो पूरा मैच होने के कंप्लीट चांसेस बनेंगे। स्पिन के फास्ट के साथ साथ स्पिन भी इस मैच में कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल प्ले करके जरूर जा सकती है। अब चलते हैं टीम सिलेक्शन पे। सबसे पहले आएंगे दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन के अंदर। पहली ऑप्शन की बात करें जो कि आपके पास में क्विंटन डिकॉक की रहेगी, क्योंकि ये आपको देखो DSG की टीम की साइड से ना ओपनिंग बल्लेबाजी देने वाले हैं। लास्ट मैच में केवल पांच कर पाई, उतना बढ़िया फॉर्म नहीं दिखा। हालांकि अब देखो ये भैया आपको खेलते हुए दिखे थे बीबीएल टी ट्वेंटी, ठीक है, और बीबीएल के अंदर भी क्विंटन डिकॉक की जो फॉर्म रही थी वो उतनी बढ़िया नहीं थी, लेकिन यहाँ पे चीज़ें थोड़ा अलग हो जाएंगी क्योंकि Quinton de Kock South African conditions के अंदर खेलेंगे और वैसे भी ये साउथ अफ्रीकन प्लेयर हैं, तो यहाँ के विकेट के इनको ज़्यादा बेहतर तरीके से पता होगा। एक दो मैचेस खराब जा सकते, कोई इशू नहीं है, बट क्विंटन डिकॉक जैसे प्लेयर को आप लोग टी ट्वेंटी मैच में कभी भी अवॉइड करके नहीं चल सकते, ठीक है। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि भाई ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे। लास्ट मैच नहीं चले कोई इशू नहीं है, बट फिर भी एक बार बैक करेंगे क्योंकि स्मॉल लीग के पर्पज से देखा जाएगा ना तो क्विंटन डिकॉक एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। उसके बाद में निकोलस पूरन मेरे फेवरेट प्लेयर है क्योंकि लंबी हिटिंग कर सकते हैं, बट थोड़ा सा इशू पता गया है, इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, ठीक है। अब बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ तो लास्ट मैच इन्होंने फोर्थ डाउन यानी कि चार विकेट गिरने के बाद में बल्लेबाजी करी थी और वहां पर आठ गेंद में केवल ये ग्यारह ही रन कर पाए थे। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग अगर बताऊं, अगर यहाँ पे निकोलस पूरन को थोड़ा सा ऊपर बल्लेबाजी में मौका मिले तो शायद ये ज़्यादा बेहतर विकल्प हो सकते हैं और ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस भी करके जा सकते हैं। अब टीम ने लास्ट मैच में क्या किया वो चीज़ मुझे समझ नहीं आई। टीम ने क्या किया भाई, यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो देखो वियान मुल्डर जैसे प्लेयर्स की बात कर लें या फिर बात कर लें यहाँ से भैया देखो केमो पोल की, इनको टीम ने क्या किया ऊपर बल्लेबाजी करवा दी, जबकि इनके पास में निकोलस पूरन की बहुत बढ़िया ऑप्शन ऑलरेडी अवेलेबल है और जो कि एक प्रॉपर बल्लेबाज भी है। तो मेरे अकॉर्डिंग यार देखो उनको थोड़ा ऊपर बल्लेबाजी करनी चाहिए थी। अगर एक बार टीम फिर से यहाँ पे निकोलस पूरन को नीचे बल्लेबाजी करवाएगी ना तब आप लोग अपनी टीम से भाई अवॉइड भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन निकोलस पूरन I think यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो भी सकते हैं क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर जैसा कि कीमो पोल या फिर भैया वियान मुल्डर ऊपर बल्लेबाजी करेंगे तो उनके जल्दी विकेट भी जा सकते हैं और जल्दी विकेट जाएंगे तो फिर निकोलस पूरन को प्रॉपर बल्लेबाजी का मौका भी मिल सकता है। तो I think यहाँ पे निकोलस पूरन एक बढ़िया विकल्प हो सकते हैं। टी ट्वेंटी के तगड़े प्लेयर है हेनरिच क्लासेन। लास्ट मैच में थर्ड डाउन बल्लेबाजी करी, 35 गेंद में 85 रन की कमाल की पारी और इवन इन्होंने आईपीएल में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस करी थी। जो लास्ट आईपीएल हुआ था वहां पे भी आपने देखा होगा स्पिन को भी बहुत बढ़िया और लंबी हिटिंग कर सकते हैं। तो I think यहाँ पे क्लासेन एक बहुत ही बढ़िया विकल्प रहेंगे। तो टॉप के तीन बल्लेबाज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ा चीज़ें समझना, देखो ट्रिस्टन स्टब्स या फिर भैया एडम रोसिंगटन की बात करूँ, हाई चांस है दोनों प्लेयर आपको SUNE की टीम की साइड से खेलते हुए दिखेंगे। ट्रिस्टन स्टब्स जिनका बैटिंग ऑर्डर ऑलमोस्ट आपको फोर्थ डाउन दिख सकता है, जबकि एडम रोसिंगटन जो रहेंगे ना ये ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे। अब रोसिंगटन का सिलेक्शन देखोगे ना केवल नौ परसेंट है, बट इस प्लेयर के बारे में खास चीज़ आपको बता दूं, ये भाई देखो हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, मतलब अगर चलेगा ना तगड़े रन मार के जाएगा, जैसे कि लास्ट मैच क्लासेन ने किया ना पैंतीस गेंद में पिचासी रन, उसी प्रकार का एडम रोसिंगटन भी आपको ऐसा बल्लेबाज दिखेगा। ये भी उसी प्रकार के सेम इनिंग खेल के जा सकता है। हिट एंड मिस वाले प्लेयर के साथ में एक केस बनता है भाई, या तो इनका स्टार्टिंग में विकेट चला जाएगा या फिर ये बीस तीस गेंदे खेल गए ना तो भाई अपना काम करके निकल जाएंगे, उसके बाद में भले ही विकेट गिरे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो देखो थोड़ा सा रिस्क तो रहेगा, बट आप लोग अपनी टीम में यूनिक जाना चाहो ना तो यहाँ से एडम रोसिंगटन को जरूर बैक कर सकते हो। ओपनिंग बल्लेबाजी दे सकते हैं आपको शून्य की साइड से। बैटिंग सेक्शन के अंदर आएंगे डेविड मलान मेरे ऑलवेज फेवरेट रहेंगे टी ट्वेंटी के अंदर भाई साहब, क्योंकि टी ट्वेंटी का तगड़ा प्लेयर है। हाई चांस है कि ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे शून्य की साइड से। इनके स्टैट्स ऑलरेडी मैं आपको जब लास्ट मैच कवर किया था उसके अंदर बता ही चुका हूँ इनके टी ट्वेंटी के करियर के स्टैट्स किस प्रकार आपको दिखेंगे, ठीक है। यहाँ से अगर एस इरवे खेलेंगे तो थोड़ा सा यूनिक पिक में लेके चल सकते हो। नीचे आओगे मेयर्स के चांसेस मुझे नहीं लगते भाई। अगर मैं यहाँ से नीचे आऊँगा तो ब्रेड एजगी के बारे में बात करते हैं सबसे पहले डीएसजी की साइड से। ओपनिंग बल्लेबाजी लास्ट मैच चौबीस चौबीस गेंद के अंदर उनतालीस रन की एक बढ़िया पारी खेली थी, ठीक है। तो अच्छी पिक हो सकते हैं, आप लोग चाहो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो टेम्बा बाउमा हो सकता है कि वन डाउन बल्लेबाजी दे आपको शून्य की साइड से, लेकिन टी ट्वेंटी के अप्रोच के हिसाब से मैं बाउमा को उतना कुछ खास प्लेयर समझ के नहीं चलूंगा, ठीक है। हरमैन जो कि आपके लिए एक बहुत बढ़िया विकल्प हो सकता है और इस प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में ना एज ए यूनिक ऑप्शन जरूर ट्राई कर लेना, ठीक है। अगर बल्लेबाजी करेगा तो मिडल में आएगा भाई साहब, ये ध्यान में रखना, और सिलेक्शन खेलेगा ना तब भी काफ़ी कम दिखेगा, तो यूनिक ऑप्शन बहुत बढ़िया हो सकता है, ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बाउमा को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ भाई, मैं फिलहाल अपनी टीम में नहीं रखूंगा। यहाँ से अगर बात करें तो इरवे के साथ में आप लोग यूनिक जा सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में आएंगे, सबसे पहले एडन मार्करम, मार्को यानसेन, ये दो प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भैया ड्वेन प्रेटोरियस, ठीक है। अब ये तीन प्लेयर कॉमन पिक है। जहाँ पे मार्करम की बात करूँ, देखो टीम की कैप्टनसी करेंगे, लेकिन डिपेंड इनके ऊपर ही करेगा भाई ये किस पोजीशन पे बल्लेबाजी करते हैं। हो सकता है ये खुद भैया ओपन करने भी आ जाए, ये वन डाउन भी आ सकते हैं, ये खुद को सेकंड डाउन पे भी रख सकते हैं, तो टीम के कैप्टन है किसी भी पोजीशन पे आ जाएंगे। लेकिन एक ऐसा प्लेयर है जो आप लोग अपनी टीम में बैक करोगे, कैप्टनसी चॉइस में भी लेकर चलोगे, प्लस आपको गेंदबाजी बैकअप भी दे सकते हैं। तो मार्करम जैसे प्लेयर को कभी भी टी ट्वेंटी मैच में अवॉइड नहीं किया जा सकता। मार्को यानसेन की बात करूं, बल्लेबाजी बैकअप बहुत बढ़िया दे सकते हैं, लेकिन खेलेंगे भाई एज ए मेन गेंदबाज, जिनके चार ओवर कंप्लीट जो रहेंगे ना वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल बनेंगे। और यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ आपको समझाऊं तो यहाँ से ध्यान से सुनो, मार्को यानसेन देखो लाइफ टाइम फास्ट गेंदबाजी करेंगे, ठीक है। और इस गेंदबाज के पास में ना आपको स्विंग बहुत बढ़िया दिखेगा। अब स्टार्टिंग ओवर में देखो साउथ अफ्रीकन कंडीशंस है, तो भाई स्विंग तो स्टार्टिंग ओवर में डेफिनेटली दिखेगा। अब शुरुआती ओवर में अगर स्विंग दिखेगा तो मार्को यानसेन के विकेट निकालने के चांसेस बनेंगे, और मार्को यानसेन के अगर यहाँ पे विकेट निकालने के चांसेस बनेंगे तो भाई एक चीज़ मान के चलना, शुरुआती जो विकेट रहेंगे डीएसजी के वो जल्दी गिर सकते हैं। उनमें नाम आ जाएगा क्विंटन डिको का, जो कि ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे। यहाँ से नाम आ जाएगा भाई किसका, एम ब्रेडेजी का, जो कि ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे। तो ऐसे प्लेयर के स्टार्टिंग ओवर्स में विकेट गिरने के चांसेस बनेंगे मार्को यानसेन के अगेंस्ट। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ वो सुनो, मैं बोल रहा हूँ कि भाई चांस ज़्यादा बनेंगे विकेट जाने के, हो सकता है विकेट ना भी मिले, विकेट ना मिलेगा तो टॉप ऑर्डर चल जाएगा डीएसजी का, अदरवाइज विकेट जाने के चांसेस ज़्यादा बन सकते हैं। तो ये चीज़ समझ के चलना, ठीक है। तो थोड़ा सा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करने से पहले दस बार चीज़ें आपको सोचनी पड़ेंगी। ड्वेन प्रेटोरियस की बात करें जो कि बढ़िया बल्लेबाजी बैकअप भी दे सकते हैं और इनके चार ओवर भी काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल हो सकते हैं, because देखो ये इनके चार ओवर जो रहेंगे ना उनमें क्या करेंगे, स्लोअर वंस का काफ़ी बढ़िया यूज करते हैं, जो कि इनकी मुझे सबसे खास चीज़ लगती है। लेकिन लास्ट मैच में भाई दो ओवर करवाए थे, पंद्रह रन देके एक विकेट इन्होंने लिया।
टीम ने कंप्लीट बीस ओवर गेंदबाजी करी, बट प्रेटोरियस ने केवल दो ओवर गेंदबाजी करी। वो चीज़ मुझे समझ नहीं है और टीम ने सबसे लास्ट में इनको गेंदबाजी में यूज किया था, ठीक है। इनसे पहले पांच रेगुलर बॉलर को टीम यूज कर चुकी थी, उसके बाद छठी ऑप्शन में ड्वेन प्रेटोरियस को यूज किया। तो वो चीज़ मुझे समझ नहीं है कि भाई ये रेगुलर गेंदबाज के रूप में खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे, क्योंकि वो सबसे बड़ा इशू बनेगा। तो कहीं ना कहीं चीज़ें थोड़ा सा सस्पेंस क्रिएट करेंगी आप लोगों के लिए, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग अगर बात करूँ तो I think अगर देखो ओवर कंप्लीट नहीं करवाने ना, तो I think यहाँ पे जे जे स्मट्स ज़्यादा बेहतर विकल्प है, क्योंकि भाई दो ओवर गेंदबाजी तो ये भी दे सकते हैं और ड्वेन प्रेटोरियस से बेहतर बल्लेबाजी भी दे सकते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर प्रेटोरियस को अगर एज ए रेगुलर गेंदबाज नहीं खिलाना डीएसजी को, तो I think यहाँ पे जे जे स्मट्स इनके लिए ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। तो बाकी यार देखो कैप्टन हम तो है नहीं, वो है, अपने हिसाब से वो टीम सिलेक्शन करके चलेंगे। उसके बाद में वियान मुल्डर, जिनके साथ में टीम ने लास्ट मैच में क्या किया, ऊपर बल्लेबाजी करवाई, ठीक है। अब इस मैच में भी हो सकता है ऊपर बल्लेबाजी करवा ले, या फिर टीम चाहे तो निकोलस पूरन को ऊपर बल्लेबाजी करवा ले, या फिर भैया हेनरिच क्लासेन को भी थोड़ा ऊपर रख सकते हैं, तो वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी लास्ट मैच में उतना कुछ खास ये नहीं कर पाए थे। गेंदबाजी की भी बात करूंगा तो यहाँ पे देखो वियान मुल्डर के साथ में टीम ने गेंदबाजी भी नहीं करवाई थी, तो फिलहाल मैं इनको अवॉइड रखूंगा। कीमो पॉल के साथ में जाना देखो थोड़ा मजबूरी बन गई है। क्यों बन गई है? रीजन ये कि लास्ट मैच ऊपर बल्लेबाजी करवाई सेकंड डाउन पे, हालांकि बल्लेबाजी में कुछ खास नहीं कर पाए, लेकिन दूसरा प्लस पॉइंट चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी भी करवाई और इकतीस रन देके भाई दो विकेट भी निकाल दिए, मतलब पूरे चार ओवर गेंदबाजी प्लस भाई टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी लास्ट मैच के अकॉर्डिंग, तो भाई इंपॉर्टेंट तो रहेंगे, पचास परसेंट सिलेक्शन में जरूर पिक करना पड़ेगा। अब इस मैच में जैसे इनके लाइनअप्स निकल के आएगी, इनका बैटिंग ऑर्डर निकल के आएगा, अगर कीमो पॉल बल्लेबाजी में थोड़ा नीचे जाते हैं तो हो सकता है कि टीम से अवॉइड करने के चांसेस बन जाए, but according to last match अभी देखो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे कीमो पॉल एक बढ़िया विकल्प है और बल्लेबाजी डेफिनेटली अच्छी भी दे सकते हैं, नो डाउट, ठीक है। नीचे आएंगे, यहाँ से एक प्लेयर आपको बता दूं, देखो स्वेन पोल, ठीक है, बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, अगर खेले भाई अपनी टीम में यूनिक ऑप्शन में ट्राई कर लेना, ठीक है। सिलेक्शन 0.9% है, खेलेगा तो ट्राई करना, अदरवाइज तो कोई चांस ही नहीं बनते। उसके बाद में पी सुब्रियन रहेंगे, जिन्होंने लास्ट मैच में चार ओवर गेंदबाजी करवाई, तैंतीस रन दिए, बट विकेट इनको नहीं मिला, चाहो लेना ले सकते हो, अभी मैं इनको पिक नहीं करूंगा, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आएंगे, रीस टोपले मेरा फेवरेट टी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग देखा जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग ओवर्स में बढ़िया गेंदबाजी दे सकता है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। हालांकि लास्ट मैच पिटाई बहुत बढ़िया हुई, क्योंकि चार ओवर के अंदर तिरपन रन दिए, बट बंदे को विकेट नहीं मिले, ठीक है, लेकिन बढ़िया और क्वालिटी गेंदबाज है, ठीक है। महाराज की बात करें, लास्ट मैच में दो ओवर गेंदबाजी करवाई थी, छब्बीस रन पड़े थे, एक विकेट मिला था। अभी मैं इनको टीम में बैक नहीं करूंगा। यहाँ से देखो शून्य की साइड से हार्मर आपके लिए एक अच्छा डिफरेंशियल ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। इनके साथ में फिलहाल मैं जा रहा हूँ। उसके बाद में नीचे आओगे तो यहाँ से देखो नवीन नहीं खेलेंगे, टीम में ट्राई नहीं करना। डैनियल वोरल के साथ में टीम उतर सकती है, क्योंकि अभी वो पहला मैच अपना नहीं खेले, तो कन्फर्म उनकी प्लेइंग इलेवन नहीं कह सकते कि किस हिसाब से आपको देखने को मिले। यहाँ से रिचर्ड ग्लीसन की बात करें, लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा डीएसजी की साइड से ग्लीसन ने भाई गेंदबाजी में चार ओवर डाले थे, फोर्टी सेवन रन पड़े और एक विकेट इनको मिला था, ठीक है। मतलब जो फास्ट बॉलिंग थी वो काफ़ी महंगी साबित होकर गई थी। अगर मैं डीएसजी की बात करूँ तो कहीं ना कहीं देखो लास्ट मैच के फॉर्म के बेस पे एक चीज़ तो क्लियर है कि भाई सोने के बल्लेबाज भी डीएसजी के गेंदबाजों के सामने बढ़िया कर सकते हैं, ठीक है, तो वो ध्यान में रखना। यहाँ से नूर के चांस बन सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता। जूनियर डाला एक बढ़िया विकल्प है और बढ़िया गेंदबाज भी है। यहाँ से देखो ओ बार्टमेंट ये बढ़िया है, इनको ट्राई कर लेना अगर सुने की साइड से खेले, ठीक है, क्योंकि बढ़िया क्वालिटी गेंदबाजी देखे जा सकते हैं फास्ट डिपार्टमेंट के अंदर, ठीक है। अभी उतनी कुछ खास ऑप्शंस नहीं है तो आप लोग यहाँ से महाराज के साथ में जा सकते हो। यहाँ से अगर आप लोग जाना चाहो तो भाई देखो आपके पास में मुल्डर की ऑप्शन रहेगी, स्वैन पोल को यूनिक खिला सकते हो, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ से आएंगे तो आपके पास में ऑप्शन रहेगी भाई एस की, ट्राई कर सकते हो। टॉम एबल बढ़िया विकल्प है, आठ परसेंट सिलेक्शन में बहुत ही बढ़िया डिफरेंशियल बन के जा सकता है, क्योंकि देखो पहला मैच खेलेंगे ना उनके ऊपर ज़्यादा किसी का फोकस नहीं होगा, क्योंकि सभी बंदे ना बड़े बड़े नाम्स पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो ये जो आपको डिफरेंशियल पिक बता रहा हूँ ना, ये थोड़ा सा फोकस करके चलना, ठीक है। नीचे आओगे तो ब्रेड को ट्राई कर सकते हो, जो कि आपको ऑलरेडी बता सकूँ। हरमैन आपके लिए यूनिक हो सकते हैं। यहाँ से आप लोग टी स्टब्स या फिर एडम रोसिंगटन के साथ में जा सकते हो। मैं यहाँ से रोसिंगटन को बैक करूँगा, हालांकि थोड़ा रिस्की पिक है वो मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर सकूँ, because hit and miss वाले प्लेयर है, ठीक है। बट फिर भी इनको अभी के लिए टीम में ट्राई करेंगे। तो अब जाके मेरा जो ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है वो क्रिएट हो चुका है, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। अब इनमें से अपने अकॉर्डिंग अगर आपको किसी भी प्लेयर को ट्राई करना हो तो भाई अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, लेकिन देखो लास्ट मैच के अकॉर्डिंग ये मेरी ग्यारह प्लेयर की जो टीम है ना वो है, ठीक है, क्योंकि लास्ट मैच सुनने की टीम का कैंसिल हो गया था, इनकी अभी फाइनली लाइनअप्स नहीं कह सकते किस प्रकार के निकल के आएगी। तो टॉस के बाद में कोई भी चेंजेस बनेंगे इस टीम में, मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा कि भाई कौन से प्लेयर की जगह फिर आप लोग कौन से प्लेयर्स को रख सकते हो, ठीक है। तो अभी इसको ना आप लोग एक डेमो टीम मान के चलना, फाइनल टीम मत समझना, ठीक है, क्योंकि लास्ट मैच का अकॉर्डिंग देखो प्रेटोरियस ने भी सिर्फ दो ओवर करे, अब दो ओवर करेंगे तो भाई I think उतना कोई बेनिफिट ना मिले शायद टीम में बैक करने का, तो इनको भी बाहर किया जा सकता है। तो वो चीज़ें टॉस के बाद डिसाइड होंगी। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो क्विंटन डिकॉक रहेंगे, हेनरिच क्लासन रहेंगे, डेविड मलान रहेंगे, एडन मार्करम आपके पास में। यहाँ से भैया मार्को यानसेन और कीमो पॉल, ये मेरे हिसाब से तीन चार पांच प्लेयर रहेंगे जो कि बढ़िया विकल्प है एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। कोशिश करना है इन्हीं में से आप लोग अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन पिक करके चल पाओ, ठीक है। जो यूनिक ऑप्शन रहेगी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, टॉस के बाद टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आप लोग जरूर से ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।